हेलो फ्रेंट स्वादत आपका हाईवे क्लासेश पर आज हम लोग प्रॉफिटेंड लाउस से कल हमने एक छोटा सा बेसिक सा लेक्चर देखा था और उसमें मैंने बता रहें काफी इंपोर्टेंट था जिन लोगों ने अभी तक वो नहीं देखा आगर वो डिरेक्टी वाल हमें लिखना है और लाव होगा तो कैसे होगा हानी होगी तो कैसे होगी और यह सारी बाते हमने बताएं कि क्रेमल क्या है विक्रेमल क्या है लागत्मल क्या है कित्मल यह सारी चीजें हैं हमने आपके साथ बताई है और कैसे क्या है पूरा बेसिक लेक्चर है सारा का सारा प सीखेंगे तो हम दूसरा जो है कड़ी के ऊपर कड़ी बनाते हुए चलेंगे इस प्रगार अने था आप जो है माइंड डिश्टर्ग होगा तो आए सीधी हम लोग डिरेक्ट कुशन पर चलते हैं और देखते हैं पहला कुशन लिखा हुआ है कि एक वास्तो को विक्रे लिखेंगे ताइम लगेगा तो जो विक्रे मुल है वो कितना है 390 रुपए है ठीक है जी अची 390 रुपए हो गया विक्रे मुल ले फिर आगे पड़ रहे हैं तो देख रहे हैं कि विक्रे करने पर एक दुपंदार को 20 प्रतिसरत का लाब हुआ है लाब कितने का हुआ है ठीक है जी वस्ट काप क्रेमूल गया कीजिए क्रेमूल मतलब समझते हैं सीपी कॉस्ट प्राइस बता रहे हैं क्रेमूल यह जिस मूल पर बस्ट को खरीदा कल हमने आपको एक बात बताई पीछे जो लेक्शन में बात बताई है कि अगर किसी भी बस्ट पर क्रेमूल क्रेमूल दिया गया और आपने उस पर लाब और रहानी लेली तो समझन लोग विक्रेमूल हो जाएगा अगर आपको भी क्रेमूल दिया गया है और उस पर लाब और रहानी लेली तो समझन लोग क्रेमूल जाएगा इसका मलब कहने का प्रियासी करें क्रे से विक्रे और जो लादक मुले वो हमने आपको होता है अंकित मुल पर हमेसा छूट दी जाती है लाव हान कभी ने लिए ओके अंकित मुल पर हमेसा ही छूट दी जाएगी ओके ठीक है तो हम हम इस पर 20% का लाव ले तो क्या जाएगा अगर यहां क्रेमुल दिया गया होता और 20% का लाव लेते तो यहां पर क्या जाता बिक्रेमुल ला जाता वो सिंपल बिना फार्मुले के हम लोग पूरी profit and loss पढ़ने का प्रयास करेंगी क्योंकि हम आपको कुछ रटाएंगी नही और जब में कुछ आपको रटाएंगी नहीं तो आप कुछ बोलेगी नहीं जाएसी बनात है एसी और क्या चीजे हैं बस सिंपल सिंपल कांसेप्ट बताता रहांगा आपको पता भी नहीं चल पायांगा कि जो क्राइमूल पर लाव लेना हो या हान लेना हो तो चाहें जो लेना हो देखो पीछने में आपको क्या पताशने है कि जब हमें क्राइमूल दिया जाए तब जो भी हमें जोड घटाके जोड घटाने कमलब लाव हो रहा है तो हम 100 में जोड देंगे और हान योड तो 100 में सो अगर आपको सेलिंग प्राइज दिया गया है तो हम सो यहां फिक्स करेंगे अंस में और तो अब हम हर में जो भी जोड घटा के लिखेंगे जैसे अगर लाव हो रहा है तो एक सो बीस बुटे सो हानी हो रही है भी इसकी तो असी बुटे सो यह ध्यान रखिए यह पूरे में आपके काम आएगी बिना फार्मूले के आपके सवाल का एंसर दिलाएगी क्या कि जो क्रैमूल दिया गया हो तो जो भी हमें जोड घटा के लिखना है जोड घटाने को आप समझे चुके हैं वह अंस में लिखेंगे और भी क्रैमूल दिया गया हो तो हर में लिखेंगे अब बहुत से लोग अंताजा लगा जोते हैं कि लाव होगा तो अंस में जोड़के लिखेंगे 120 वटे 100 अगर हा नहीं हो गई तो 100 वटे ऐसी ऐसा नहीं है अएसे में आपके सवाल गलत होते हैं तो हम यहां पर देखें हमें कहा गया है कि विक्रे मुलिक दिया गया है वह 390 वे दिया अभी हम धिया गया जब विक्रे मुलिक दिया गया हो तो हमें जो भी जो लगटा के लिए वो हर में लिखना है तो अंस में तो सौ फिक्स हो गया अब देखो 20% का लाग हो गया इसका में यहां में कितना लिखना 120 अगर हां नहीं होती तब भी हम 808 नहीं करते 25 25 के 5 हां से लगया साथ 25 एकम 25 सो साथ 32 यानिकि 325 रुपाय में हमने इसको खईदा था और 390 रुपन देजा तब जाते तो तब तो मिला हुआ 20% का तो यह था कांसेप्ट की इसमें पीछे हम सवाल हना की करा चुके हैं लेकिन मैं कुशन के तौर पर इनको फिट से करना कि नेक्स विशन है कि किसी वस्त को 480 रुपाय में बेजने पर फिर आ गए समय लोग 480 रुपाय में बेजने पर 20% लाव होता है लोग भाई लाव दिया गया फिरसे ऐसा ही सवाल है 20% का लाव होता है 20% लाव होता है वस्तुका क्रेमूल लिगाती है क्रेमूल ले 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 क्रेम निकाल के देगा ओके मैं इतनी वार इसलिए कह रहा हूं कि आप गल्ती ना करें तो चारसो असी आपका दिया गया है विक्रेमुल अभी हमने जाना जब हमें विक्रेमुल दिया गया हो तो जो भी लाव हानी है वह हम नीचे ही लिखते हैं जोड़ कटाके तो 20% का लाव है इ सवाल करने हैं तो आगे दूसरा सवाल है उसको लेखते हैं कि सवाल है दूसरा एक वस्तुक का 352 रुपए 88 पैसे में बेजने पर बेजने पर वही सेलिंग प्राइस कुंसे दिया गया और 352 रुपए 88 पैसे हम लोग ऐसे लिख सकते हैं हैं बेजने पर बारा प्रति सकी हान होती है । अब नहीं हो रहा है इस बार हान ही कितने की बार कूर कि पर आगे क्या करें वस्तुक का क्रेमोल लिख जब अब आपको और क्रेमोली किनकलेगा अब बारा मेरा पर फ्रस्त की प्रिस्ट तो दिये गए अब 20-12 प्रिस्ट की हान या गई अब यहां पर सब्सक्राइब यहां पर अब यहां पर ना जाने का जीरों नहीं लगाया जो कि बहुत सारे बच्चे करते हैं आपने वी कियों और जीरों का जीरों रहेगा फिर आठीका माठ इसका मदब यह आगया चार्सो एक रोपन अब ठानी तो होनी थी क्योंकि आपने बस कितने में खरी दी चार्सो एक रुपे में आप बेच कितने पाए 352 रुपे अठासी परसें तब ही तो हानी हो गए 12 प्रसित की तो यह था एक तरीका था चाहें पॉइंट में हो कुछ भी हो आपको सिस्टमेटिक करेंगे आपका एंसर बिल्कुल एक सब्सक्राइब करेंगे अच्छा रहता है अभी हम आपको देखेंगे सब्सक्राइब कैसे आसानी से लगते हैं दूसरा सब्सक्राइब परहें तो देख लें अऀSo सब्सक्राइब को सब्सक्राइब को बलल श्चार नमें गया और इस ao प्राइब प्राइब लाव उप्राप्त करने के लिए घड़ी तो लाव उप्राप्त करना चाहते हैं और वो भी 25 प्राइब का तो हमें आप बता हैं कि हम घड़ी कितने में बेचे हैं अब देखिए सेलिंग प्राइब दिया गया सेलिंग प्राइब पूछ रहे हैं अब थोड़ा इसमें समय लेना हम लोग कैसे सवाल को बिना फार्प्रेस हैं पांच सो चालीस रुपए की घड़ी दस प्रसेंट की हान पर मेंची गए तो पहले तो आप यह निकाल लें कि वस यह निःएं पर सब्सक्राइब जैसे ही आप विक्रेमूल पर लाव यहां जानी कुछ भी लेंगे तो टमार्ट हो जाएगा पो दियाओ यह और पंसो चालीस रुपए की चीजिन और रिशा लेक्त विक्रेमूल जा घए हो तो जो भी मोड़ दीआ घटा के लिए सब्सक्राइब करें अगर हमें 25 परसेंट का लाग तो यह सवाल आगे बढ़ता है तो कितने में बैचना चाहिए यह क्रेमूल है क्रेमूल है पचीस परसेंट का लाग होना है अभी हमने आपको बताया पीछे कि बहुत क्रेमूल जब भी दिया गया हो जाहें हो लाग जाहें वहां नहीं तो जो भी लेना है उसको जोड घठाके हम लोगों अंस में लिखना हो इसका हम लोग हर में अब आपका सो फिक्स हो गया तो पचीस परसेंट का लाव देना है तो यहां लिखें कि एक सो पचीस तो चाहूं तो दो जीलो यह काट सकते हो छे गुणे पांचे पंचे तीस छे दूनी बारहा और तीन पंदरह छे कम छे और एक सांथ नेकिए सास सो पचास रुपए में यह आपको बेजनी पड़ेगी बस यह हमारा एंसर आप बिना कोई फार्मूले के ठीक है बस सिंपल से मलब हमने कोई भी आपको फार्मूला भी नहीं बताया है और मैं सुझता हूं कि यूपी टेट में आपको क्या फार्मूले भी रटाओं कुछ नह कि थी क्या करना है को कि यहां पर हमको लेना है 100 प्लस मायनस यस हमने यहां पर लिक है । अब धिया यह दे न है यह यह देना है ये वाई जो है वह दूसरी बार में पूछा गया जो वाला जो परसिंटेज्च सब्सक्राइब कर T जो कि हमने यहां पर किये हैं तो आपका एंसर आगा 750 रूपर है इसको हम यहां पर लिखा जाता है जो पूंचा जाए जिस पर जोर दिया जाए जिस पर दबाव डाला जाए यानि कि 25% का लाव लेना 25% पर दबाव बहुत है कि 25% पर लाव लेना है तो हमें 25% यहां पर रखना पड़ेगा यहां पर सेकेंड आप जैसे भी अडिजेश करना चाहें बट हम आपको चाहेंगे इस तरीके से अगर आप सीख गया है तो आप जार सी बात से दूसरी लाइन नहीं लेने देगे ओके से लोग यहां फिट से ल करेंए पर दूसरे लावि कर नहीं चुहां लेना हो तो तो परिखा जो होता जो ना की इसका मघँए सौब gentle काो पड़े काम था तो जो तरीका आपको एजी लगें विसे आप बेसिक से आईए कोई इसमें पूछा जाए या कुछ पहले दे दिया जाए परसेंटेज या कुछ आगे पीछे कर दिया जाए आपका सवाल दो सुझाएगा क्योंकि अभी आप इतना सेंस नहीं लगा पाएंगे और अगर आप हम मानके ऐसा चलना है कि यूपिटेट वाले जो है पढ़ाई छोड़े देते हैं ऐसा सन्यमाता या जो लगे रहते हैं उनका अच्छी बात है यहाना कि आपकी बात जो बहुत पुड़ाने हैं हमारे पास कि सार हम आपके ही सारे हैं तो हम भी उसी हिसाब से ही हमापको मेंका ऊठीक अचीशाता आपकी प्रोब्लम प्रdisplay दो कि 50 परसंट करने के लिए 15 परसंट करने के लिए बैच जो है जो है वो 15 परसंट प्राप्ट करने के लिए यानि कि सवाल कर आप कि 15 प्रस्ट लाव प्राच करने के लिए लेंद्रू इतने रुपें बेचना चाहिए यानि कि फिर से आपको सेलिंग प्राइस पूच रहा है अब या करते हैं ऐसा हम लोग तो सेलिंग प्राइस पर आपने पहली बार लावहां चाहां जो लिया वो क्रेमल हो जाएगा और क को जहां से देखा जाए आईए हम लोग सवाल करते हैं 35 रुपए जो है विक्रे मुल है 35 रुपए विक्रे मुल है और लाव लेना है पहले में 25 परसेंट का अभी हम बता चुके हैं कि विक्रे मुल दिया गया हो चाहें तो वो लाव हो दो यहां पर्न गड़ेंगे जो भिक्रे मुल दिया हो ऑर हमें हमें लाव हो चाहें हो हान जो भी हम को योड़ बठाके लिखना है वह हर बैशना होता ह्या अंस मो करें और यह और यह जोप्त कर लेने सब्स to तो यह पूरा काम करेगा क्रेमूल बन चुका है क्यों चहीं कि बन जाएगा क्रेमूल पर हमको फिर से लेना है लाव कितने का 15% का तो क्रेमूल पर जब आप लाव और जहां यो लेते हैं यू अन्स में लिखते हैं जो ड़ाठा के तो इसका मभलब हरमेचॉफिक्स तो 15% का लाब यानिके 115 सौ से सो यह कर दिया आपका ऐसे ही कर सकते हैं तो आप चाहें तो 5 से यहां काट दें 5 दूनी 10 पचन 25 और 5 से 35 एक बार 5 से और डिवाड रहा हैं तो हम लोग यहां गुणा कर लेंगे साथीयां 21 और साथ दूनी 14 और 1 बटे में कितना है 5 हम भाग भी कर सकते हैं तो भाग करेंगे देखे 5 तियां 15 और एक बचा हो गया 10 पांच दूनी 10 फिर एक बचा दसमलव लोग आया तो यह जो है आपका 32 दसमलव दो ऐसे कर सकते हैं जिरो प्रावलों पीछे कोई प्रावब्म नहीं है यानि कि हमको इसमें कितने को बेचना पड़ेगा कि समझ पाया यानि कि 35 में मैच रहे थे तब तो 25 परसेंट का लाव रहात है जब हम 32 में मैचें तो इस हिसाब से एक्विशन आप लगाएं और सिंपल्स तरीके से मिता रहें आपको इसमें अभी उने विदाया जिसे जो विद्धर मुर दिया कि हो लिए दूसरे वाला प सब्सक्राइब तरीके से भी आप लोग डील कर सकते हैं अपने कुशन को हम इसका सेशन का एक लाश्ट कुशन है पूर्ण डिस्कर्स करते हैं आपके साथ और समझना चीजों को तो क्विशन नमबर जो 6 है वो कहा गया है कि एक वस्त हो तीस प्रत्सत हानी पर 2100 रुपए में बेची गई ठीक है भई सेलिंग प्राइज दी गया 2100 रुपए और हानी हो गई है इस पर 30 प्रत्सत की ओके 30 प्रत्सत की हानी हो गई है फिर हमारा सवाल कह रहा है कि वर्ष को कितने रुपए मेचा जाए जिससे केवल प्रत्सत हानी हो कितने बेचा जाए एक वर हमको आठ प्रसंट की हानी ही चाहिए कितने बेचा जाए फिर सेलिंग प्राइस नहीं करेंगे सेलिंग प्राइस पर हानी बाला पहले concept सीखेंगे तो देखिए एकीस सो रुपए आपका हो गया सेलिंग प्राइस यानिखी 1-20 रुपए विक्रेमुल देए होने पर आपको जो भी जोड़ घटा के लिखना होता है वह हर में लिखना होता है तो चाहें घटाके लिखते हैं वो अंस में लिखते हैं तो 8% की हां तो यहां लिखेंगे बानवे बड़े में 100 तो यह 100 से 100 कैंसल हो गया जीरो से जीरो यह 721 तो यहां 30 बचा 30 से गुणा करनी नेकले में तीस का जीरो लिए ते तीन से तीन दुनी चे और तीन नियन 27 यानिकि 2760 रुपए की जवाब बेचेंगे तो आपको 30 परसेंट का घाटा नहीं 8 परसेंट का ही होगा इसका मरब जो इसका एंसर है वो 2760 रुपए है आई होप हम आपको इतनी चीज जो है समझाने में सामर्थ रहे हैं सेम इसे प्रकार जैसे में का 200 रुपए आपने लिए बुड़े में दूसरा परसेंट तो दूसरा परसेंट आठ का है तो आठ परसेंट की हां तो नीचे तो 30 का है तो 70 008 रुपए है तो 30 से पान्वे मे सेखेंगे लाब हानी के ओके जिसमें एक रुपए में छे की तर से ऐसे बहुत सारे कंसेप्ट है विला थाइंक्यू मिलते हैं नेक्स लेक्शन